अगर आपको बहुत लंबे समय से जुखाम लगा हुआ है नाक बंद रहती है तो आप इस अभ्यास को कीजिए आपका जुखाम और अगर आपको साइनस की प्रॉबलम भी है बार-बार छीके आती है ऐलर्जी हो जाती है तो इस अभ्यास से ये सभी समस्याएं आपकी दूर ह हो जाएंगी तो आएंगे अभ्यास के लिए अगर आप चनल पर नए है तो जल को सब्सक्राइब जरूर करें तो सबसे पहले बजरासन में बैठें दोनों हातों को आगे कीचे सशांकासन में जाएं और स्वास भड़ते हुए इस प्रकार भुजंगासन में आएं और स्वास छोड़ते हुए परवतासन में इस प्रकार आपको 25 से 30 राउंड करने हैं भुजंगासन के और परवतासन के जब आप भुजंगासन और परवतासन को कंप्लीट कर लें तब दोनों पैरों के गोटनों को बाहर की और खोलें दोनों पीछे से अंगोठों को मिलाएं और सश चांगासन और है फिर आपको 25 से अपको भुजंगासन के करने हैं इस प्रकार जब आप को कर लें तो थोड़ा साद्रीलेक्स करें अगर आप इतना भी और दे कर लेते हैं तो आपके शरीर से जुखाम दूर हो जाएगा नाक बंद नहीं होगी और अगर आपको लंबे समय ऐसे sinus की problem भी है तो वह problem भी आपकी solve हो जाएगी, lower back pain भी और belly fat भी साथ ही साथ में घतम हो जाएगा तो आज का हमारा भ्यास बस इतना ही था तब तक के लिए आग्या दीजिए धन्यवाद